हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आपका स्वागत है अपने YouTube channel विनय की पाठशाला में। आज दोस्तों हम लोग इस वीडियो में
यहाँ पे हम किसी भी संख्या का भाग विधि से वर्गमूल निकालना सीखेंगे। दोस्तों दो तीन बातों का यहाँ पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है और अगर आपने ऐसा किया तो हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि आप आज के बाद कभी भी इस विधि को नहीं भूलेंगे। और ये वास्तविकता है कि ये विधि ज़्यादा इजी है मोर देन गुणनखंड विधि से। उस विधि में ए, किस संख्या से भाग देना है वो जांचना बड़ी संख्याओं में थोड़ा टिपिकल हो जाता है, कठिन हो जाता है, लेकिन भाग विधि बहुत ही आसान विधि है। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि स्टेप क्या क्या है। तो पहला स्टेप ये है कि संख्या में इकाई से हम लोग जोड़े बनाएंगे, ठीक है। और स्टेप टू या नियम दो जो है वो है, जब भी हम भाग देंगे तो भाग हमेशा वर्ग में देंगे। किसमें देंगे? वर्ग में देंगे। जैसे अगर हम चार का भाग देंगे तो चार का भाग चार बार ही देंगे। सामान्य भाग जो होता है उसमें चार का भाग तीन बार भी जा सकता है, चार का भाग सात बार भी जा सकता है, लेकिन यहाँ अगर हम चार का भाग देंगे तो चार बार ही देंगे। और तीसरा है कि भाग देने वाली संख्या को दो बार लिखकर इकाई के अंक से जोड़ते हैं। ये तीनों बातें जो है याद कर लेनी है। तो दोस्तों अब हम लोग एक्सरसाइज का पहला प्रश्न लिख लेते हैं और इसके माध्यम से भाग विधि से वर्गमूल निकालना देखते हैं। तो प्रश्न दिया गया है चार हज़ार चार सौ नवासी। तो बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों, इसको चार हज़ार चार सौ नवासी लिख लिया। तीनों स्टेप आप याद रखना। पहली स्टेप थी इकाई की तरफ से हम जोड़े बनाते हैं, तो बना लो, एक ये हो गया और एक ये हो गया, ठीक है। इस तरह से हम इसको लाइन कर लेंगे। अब देखो दूसरी स्टेप हमारी ये कहती थी कि जब भी भाग देंगे तो हमेशा वर्ग में देंगे। चार का भाग तो चार बार, पाँच का भाग यानी पाँच बार। अब भाग हम पहाड़ा ऐसे पढ़ेंगे जो चवालीस से ज़्यादा ना हो। चार का चार में चार चौको सोलह, पाँच का पाँच में पचम पच्चीस, छः का छः में छः छः छत्तीस, सात का सात में सात सते उनचास, ज़्यादा हो गया यानी छः का भाग जाएगा। तो छः का भाग जाएगा, छः नीचे आ गया, छः ऊपर आ गया, छः छक्का छत्तीस इधर आ गया, और छः यहाँ लिखेंगे तो छः नीचे भी लिखेंगे और इसको हम जोड़ेंगे। तीसरी स्टेप हमारी क्या थी, इनको इकाई इकाई को हम जोड़ेंगे। तो छः और छः इधर हो गया बारह, और इधर तो जैसा भाग में होता है घटाने का काम तो घटा देंगे। तो चवालीस में से छत्तीस यानी कितने बचेंगे, आठ बचेंगे, ठीक। और अब ये पूरा जोड़ा नीचे आ जाएगा नवासी।
अब फिर से यहाँ पे हम काम करेंगे भाग देने का, तो हम वो संख्या देखेंगे जिसका पहाड़ा पढ़ेंगे उतनी बार पढ़ेंगे, यानी तीन का तो तीन बार, तीन से का नौ। अब यहाँ पे देखो दोस्तों कौन सी संख्या आएगी, बहुत ध्यान से देखना आप। अगर एक का पढ़ेंगे तो एक एकम एक, लेकिन यहाँ पे अंत में नौ है तो एक होगा नहीं। दो का पढ़ेंगे तो दो दूनी चार, यहाँ पे नौ होगा नहीं। तीन आ सकता है, तीन आ सकता है, लेकिन तीन यहाँ पे तीन एकम तीन होगा और यहाँ पे है आठ, इसका मतलब बहुत छोटी संख्या है तीन, तीन होगा नहीं। चार चौको सोलह, यहाँ पे नौ है आखिरी में होगा नहीं। पचम पच्चीस, यहाँ पे नौ है होगा नहीं आखिरी में। छः का छः छक्का छत्तीस, यहाँ पे नौ है होगा नहीं। सात और सात सते उनचास, ये हो सकता है। तो देख लेते हैं हम इसको, है ना। तो सात यहाँ पे लिखेंगे, सात यहाँ पे लिखेंगे, दो बार लिखते हैं क्योंकि ये हमें जोड़ना पड़ता है। अब गुणा करके यहाँ लिख देंगे सात सते उनचास, हासिल लगा चार, सात दूनी चौदह और चार अठारह, हासिल लगा एक, सात एकम सात और एक हासिल का आठ, सात एकम सात और एक हासिल का आठ। तो इस तरह से आठ सौ नवासी ऊपर है, आठ सौ नवासी नीचे है। अब इसको हम घटा देंगे, क्या बचेगा, कुछ नहीं बचेगा, और यही सात हम ऊपर लिख देंगे। अब देखो दोस्तों भाग विधि कितना आसान है, सीधा सा हमारा वर्गमूल निकल के आ गया। अतः वर्गमूल का चिन्ह चार हजार चार सौ नवासी और इसका वर्गमूल होगा सड़सठ, और वर्गमूल हमेशा दोनों चिन्हों में होता है तो धन और ऋण। तो ये हमारा जो है आंसर आ गया। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको समझ आ गया होगा, और नहीं आया है तो एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, बिल्कुल समझ में आ जाएगा आपको। तो अगला है सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस। एक बार फिर से ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हमने जो संख्या दी गई है उसको लिख लिया, लाइन भी कर ली। अब पहला काम इकाई से जोड़े बनाएंगे, तो एक जोड़ा, एक जोड़ा और ये अकेला बच गया तो इसको अकेला लिख दो। अब वही काम पहाड़ा पढ़ेंगे, उसका उतनी बार पढ़ेंगे, तो एक से शुरू करते हैं, एक एकम एक, दो का दो बार दो दूनी चार, तो यहाँ पे ज़्यादा हो जाएगा तो इसलिए एक। तो कहा कित, कितनी जगह एक लिखेंगे, तीन जगह, यहाँ एक का एक बार ही पढ़ाना और यहाँ एक, और इधर हमने आपको बोला जोड़ते हैं तो ये एक और एक हो गया दो। अब एक एकम एक, ये अब भाग में क्या काम होता है, यहाँ पे घटाते हैं हम तो दो में से एक गया, एक बचा। अब ये पूरा जोड़ा नीचे आ जाएगा, सात और दो बहत्तर, तो ये हो गया एक सौ बहत्तर। यहाँ पे दोस्तों देखो, हम जिस संख्या का पहाड़ा पढ़ेंगे उसका उतनी बार पढ़ेंगे। तो यहाँ पे देखो, जैसे पाँच का पढ़ेंगे तो पचम पच्चीस, ये पाँच का, अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे अगर हम पाँच का पहाड़ा पढ़ेंगे तो यहाँ पाँच लिखेंगे तो ये दो नहीं होगा, इधर आप लिख लो, ये हो जाएगा दो पाँच पच्चीस, और पाँच बार करेंगे तो पचम पच्चीस, हासिल लगा दो, पाँच दूनी दस और दो बारह, बहुत छोटा अभी। यहाँ पे छः से अगर करेंगे तो ये हो जाएगा छब्बीस, और छः बार नीचे भी छः लिखेंगे, छः छः छत्तीस, हासिल लगा तीन, छः दूनी बारह और तीन पंद्रह, एक सौ छप्पन। अभी भी कम है, सात अगर लिखेंगे तो सत्ताईस और नीचे भी सात आ जाएगा, यानी सात सत्ते उनचास, हासिल लगा चार, सात दूनी चौदह, चार अठारह, ये ज़्यादा हो गया, इसका मतलब छः वाला सही है। तो यहाँ पे हम छः लिखेंगे, यहाँ पे भी छः लिखेंगे, इनको हम जोड़ेंगे और ये आएगा एक सौ छप्पन, छः छक्का छत्तीस, हासिल लगा तीन, छः दूनी बारह और तीन पंद्रह, और ये जोड़ देंगे यहाँ पे छः और छः बारह, हासिल लगा एक, दो और एक तीन, और यहाँ पे हम घटाएंगे तो दो में से छः जाएगा नहीं, एक हासिल लेंगे, बारह में से छः गया छः, यहाँ पे सात में से एक हासिल में चला गया था छः बचा, छः में से पाँच गया एक, और ये पूरा जोड़ा आ जाएगा पच्चीस का। यहाँ पे देखो दोस्तों, अंतिम स्टेप में हमें बिल्कुल इजी है, पाँच है आखिरी में तो पाँच ही रखना है, क्यों, पाँच का ही हम गुणा पाँच में करेंगे तो पाँच आएगा अंत में, पूर्ण वर्ग संख्या है हमको पता है, तो यहाँ पे कोई हेडेक नहीं है। अब पाँच का पाँच पंचे पच्चीस, ये देखो दोस्तों यहाँ पे छः लिखा था, ये छः ऊपर भी लिखेंगे, और ये पाँच बार किया तो ये पाँच यहाँ पे लिखेंगे, पाँच पंचे पच्चीस, हासिल लगा दो, पाँच दूनी दस और दो बारह, हासिल लगा एक, पाँच तिया पंद्रह और एक सोलह, सोलह सौ पच्चीस ऊपर था, सोलह सौ पच्चीस नीचे आ गया, बचा क्या, कुछ नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि जो संख्या दी गई थी उसका वर्गमूल हमारा क्या आ गया, जो ये संख्या आई है यही हमारा वर्गमूल है। ऐसे लिख देंगे इसको, वर्गमूल का चिन्ह सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस बराबर एक सौ पैंसठ, ये हमारा आंसर आ गया। चलो दोस्तों एक और देख लेते हैं। इसी पहले प्रश्न में तीसरा प्रश्न दिया गया है, वो है उनचास हजार दो सौ चौरासी। बहुत ध्यान से देखिएगा, आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा। तो जो भी संख्या हमें दी गई है सबसे पहले हम उसी संख्या को लिख लेते हैं, उनचास हजार दो सौ चौरासी।
अब सबसे पहले लाइन खींच ली, जोड़े बनाएंगे कहाँ से, इकाई से। तो ये हो गया, ये हो गया और चार बच गया। अब हम भाग देंगे, लेकिन कितनी बार, जिस संख्या का भाग देंगे उसका उतनी बार देंगे। एक एकम एक, दो दूनी चार, और ये चार यहाँ पे भी है, इसका मतलब दो बार जाएगा। तो दो को हम तीन जगह लिखेंगे, दो दो दो। ये तो ऊपर मेरा वर्गमूल आएगा यहाँ पे, और इधर जो संख्या लिखते हैं उसको हम इकाई से जोड़ते हैं, तो दो और दो चार हो गए। यहाँ पे गुणा करके लिखते हैं तो दो दूनी चार, गुणा भी इसका चार होता है। अब चार में से चार घटाएंगे कुछ नहीं आएगा। अब ये जोड़ा आ गया बानवे। अब यहाँ पे भी दोस्तों अगर एक से भाग देंगे तो एक एक लिखेंगे यहाँ पे, दो से भाग भाग देंगे तो ये बयालीस हो जाएगा, एक से भाग देंगे तो इकतालीस हो जाएगा, दो से भाग देंगे तो दो से भाग देंगे तो दो यहाँ पे, दो यहाँ पे और दो यहाँ पे। भाग देते समय ये तो हमेशा याद रखते हैं कि भाग देने के बाद संख्या इससे अधिक नहीं होनी चाहिए। तो दो दूनी चार और चार दूनी आठ। यहाँ पे दोस्तों अगर तीन से भाग देते तो यहाँ तैंतालीस होता और नीचे भी तीन होता, तो तीन का गुणा फिर पूरे में होता है। यहाँ पे दो दो लिखा है, अब दो का गुणा पूरे में होगा तब यहाँ पे संख्या लिखी जाएगी। तो बानवे में से चौरासी घटा देंगे, कितना बचेगा आठ। यहाँ पे जोड़ देंगे इनको तो बयालीस और दो चवालीस। अब ये पूरा जोड़ा जो है वो भी आ गया नीचे चौरासी। अब यहाँ पे फिर से देखो वही काम, चार है ना आखिरी में, एक एकम एक, दो दूनी चार, यहाँ पे चार है तो कौन सी संख्या होगी यहाँ पे दो, तो दो नीचे, दो ऊपर भी और दो यहाँ भी, ये दोनों जुड़ के नीचे जाएंगे अगर नीचे जाएगा। और अब दो का गुणा चवालीस में नहीं होगा ना, दो में पूरी संख्या में होगा चार सौ बयालीस में, तो चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, दो दूनी चार, इकाई से देते हैं वैसे, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ। अब आठ सौ चौरासी में आठ सौ चौरासी जाएगा, क्या बचेगा, कुछ नहीं। तो हमारा वर्गमूल आ गया। ये ऊपर जो संख्या मिली हमें ये वर्गमूल है। अतः वर्गमूल का चिन्ह उनचास हजार दो सौ चौरासी का वर्गमूल कितना आया, दो सौ बाईस। समझ गए आप लोग। चलो एक और देख लेते हैं इसका चौथा, और वो है एक दो तीन चार तीन दो एक, बारह लाख चौंतीस हजार तीन सौ इक्कीस। चलो इसमें भी आपको और क्लियर होगा। सबसे पहले क्या करेंगे, संख्या हम लिख लेंगे, एक दो तीन चार तीन दो एक, लाइन कर ली।
अब इकाई से जोड़े बनाएंगे, शुरू कर दो जोड़े बनाना। ये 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 एक बचा, एक का भाग एक में एक जाएगा एक बार, एक एकम एक, एक ऊपर भी एक का गुणा भी एक होगा, एक और एक जोड़ देंगे तो हो जाएगा दो, एक में से एक घटेगा कुछ नहीं बचेगा। ये जोड़ा आ गया तेईस। अब यहाँ पे दो लिखेंगे तो बाईस दूनी चवालीस ज़्यादा हो जाएगा, इसका मतलब एक ही यहाँ पे भी लिखा जाएगा, तो एक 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 यहाँ पे भी आएगा। अब इसका गुणा कर दो, इक्कीस एकम इक्कीस, कितने बचे तेईस में से इक्कीस घटाएंगे दो। यहाँ पे इस एक को इकाई के अंक से जोड़ देंगे तो एक और एक दो, और ये दो दहाई में हो गया। अब पुनः ऊपर से एक जोड़ा नीचे आएगा तो दो सौ तैंतालीस हो गया। अब यहाँ अगर दोस्तों दो लिखते हैं तो दो सौ बाईस हो जाएगा, और नीचे भी दो लिखेंगे तो उसमें दो का गुणा करेंगे तो चार सौ चवालीस आएगा, ज़्यादा हो जाएगा, यानी यहाँ पे भी एक ही रहेगा, तो एक एक एक। अब यहाँ पे भी ये संख्या जुड़ेगी, ये इकाई से जुड़ेगी, एक और एक दो, और ये दो दहाई सैकड़ा में दो है। अब यहाँ पे दो सौ इक्कीस में एक का गुणा कर दो तो दो सौ इक्कीस, यहाँ पे है तैंतालीस, तीन में से एक गए दो, चार में से दो गए दो, और ये जोड़ा आ गया इक्कीस का। अब यहाँ पे पुनः जो है दो नहीं लिख सकते हैं, कितना लिखेंगे एक एक, और ये फिर से ऊपर एक आ जाएगा और इसका गुणा कर देंगे तो दो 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 और एक, एक एकम एक, एक दूनी दो, एक दूनी दो, एक दूनी दो। अब यहाँ पे जब हम घटाएंगे तो कुछ नहीं बचेगा, नील बचेगा। तो ये संख्या जो है ये हमारी वर्गमूल हो गई। दोस्तों बहुत आसान है भाग विधि से वर्गमूल निकालना, और उम्मीद करते हैं अब आज से आप लोगों को भी आसान लगने लगेगा। तो आंसर इसका हम लोग इस तरह से लिखेंगे, इसका वर्गमूल है एक हज़ार एक सौ ग्यारह, और वर्गमूल हमेशा दोनों चिन्हों में होता है, धनात्मक और ऋणात्मक। तो ये था। अब इस पहले प्रश्न का एक लास्ट क्वेश्चन बचा है, उसको हम आप लोगों को होमवर्क के लिए दे रहे हैं, तो ये आप लोग हमें करके दिखाइएगा। इसका पांचवा प्रश्न है उनचास लाख सैंतीस हज़ार दो सौ चौरासी, इसका वर्गमूल भाग विधि से निकालना और निकाल के आप लोग कमेंट करके इसका आंसर हमें बताना। तो दोस्तों इसी उम्मीद के साथ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।